नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आइए बात करते हैं अधिगम के प्रतिमान के बारे में। देखिए, अधिगम के प्रतिमान के बारे में दो प्रमुख रूप से सिद्धांत प्रचलित है। पहला सिद्धांत है व्यवहारवादी सिद्धांत और दूसरा सिद्धांत है वो है अधिगम के संज्ञानात्मक सिद्धांत। सबसे पहले हम बात करते हैं व्यवहारवादी सिद्धांत के बारे में। तो व्यवहारवादी सिद्धांत में देखा जाए तो इसमें पहला आता है थॉर्नडाइक का संबंधवाद सिद्धांत। थॉर्नडाइक का संबंधवाद सिद्धांत है जो कि हम पिछले वीडियो में कम्प्लीटली इसके बारे में समझ चुके हैं और इसके बारे में हमने पूरा पढ़ लिया है। आज हम बात करेंगे पावलोव का क्लासिकल अनुबंधन का सिद्धांत। तो आज हमारा टॉपिक रहेगा पावलोव का क्लासिकल अनुबंधन सिद्धांत। उसके आगे भी बात कर लेते हैं हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं। स्किनर का क्रिया प्रसूत अनुबंध सिद्धांत पढ़ेंगे, हल का प्रबलन सिद्धांत पढ़ेंगे, समीपता अनुबंधन सिद्धांत पढ़ेंगे। तो ये प्रमुख व्यवहारवादी सिद्धांत है जो कि व्यवहार के पक्ष में बात करते हैं। दूसरी तरफ देखे तो आते हैं अधिगम के संज्ञानात्मक सिद्धांत। संज्ञानात्मक सिद्धांत जो है वो उसमें प्रमुख रूप से सिद्धांत आता है गेस्टाल्ट सिद्धांत और दूसरा है जीन पियाजे का सिद्धांत। तो सबसे पहले हम आज बात करेंगे पावलोव का क्लासिकल अनुबंधन सिद्धांत, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, वेरी इंपॉर्टेंट है ना। इसको हमें अच्छे से पढ़ना है क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम की दृष्टि से। तो क्या है पावलोव का क्लासिकल अनुबंधन सिद्धांत? <clears throat> देखिए, ये जो सिद्धांत दिया गया था, ये सिद्धांत दिया गया है, इसका जो जनक है वो है इवान पी पावलोव। इनके जो जनक हैं वो है इवान पी पावलोव, इनका पूरा नाम हो गया, इसीलिए सिद्धांत का नाम है पावलोव का क्लासिकल अनुबंधन का सिद्धांत, क्योंकि इनके जनक का नाम है इवान पी पावलोव। चलिए बात करते हैं इस सिद्धांत के अन्य नाम के बारे में, जहां से एग्जाम की दृष्टि से प्रश्न पूछने के हंड्रेड परसेंट चांस रहते हैं। तो इस सिद्धांत के क्या क्या नाम है, देखिए, शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, इस सिद्धांत का नाम है शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत। पहला टेक्निकल पॉइंट ये याद रखेंगे। दूसरा है संबंध प्रत्यावर्तन का सिद्धांत। दूसरा पॉइंट हमें प्रत्यावर्तन का ध्यान रखना है। देखिए, शास्त्रीय सिद्धांत, प्रत्यावर्तन का सिद्धांत। तीसरा प्राचीन अनुबंधन का सिद्धांत, प्राचीन अनुबंधन का सिद्धांत है वो भी पावलोव के सिद्धांत को कहा जाता है। <clears throat> अगला है सहज अनुबंधन का सिद्धांत। तो सहज अनुबंधन का सिद्धांत है वो भी पावलोव के सिद्धांत का ही नाम है। फिर आता है अगला संबंध प्रतिक्रिया का सिद्धांत। तो संबंध प्रतिक्रिया, देखिए टेक्निकल पॉइंट हमें याद रखेंगे तो सब कुछ याद रहेगा हमें। अगला है परंपरा अनुबंधन का सिद्धांत, ठीक है, परंपरा अनुबंधन का सिद्धांत। उसके आगे है अनुबंधन का सिद्धांत, इसका सिंपल नाम अनुबंधन का सिद्धांत भी है। तो इस पेज में हम क्या क्या देख रहे हैं, इनके क्या क्या नाम है देखिए। पहला शास्त्रीय अनुबंधन का सिद्धांत, प्रत्यावर्तन का सिद्धांत, प्राचीन अनुबंधन का सिद्धांत, सहज अनुबंधन का सिद्धांत, प्रतिक्रिया का सिद्धांत, पर, परंपरा अनुबंधन का सिद्धांत और अनुबंधन का सिद्धांत। आगे बात करते हैं इसके और कौन कौन से नाम है देखिए। <clears throat> प्रतिवादी, प्रतिवादी अनुबंधन का सिद्धांत, तो ये भी इंपॉर्टेंट हो गया यहाँ से, प्रतिवादी अनुबंधन का सिद्धांत, अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत, अनुकूलित अनुक्रिया का सिद्धांत और अनुबंधित अनुक्रिया का सिद्धांत, अनुबंधित अनुक्रिया का सिद्धांत, और लास्ट आता है सी आर थ्योरी। ठीक है, तो यहाँ पर देखा जाए तो पावलोव का जो अधिगम सिद्धांत है इसके बहुत सारे नाम हैं। इन नाम को हम याद रखते हैं तो जहाँ तक मेरा विचार है हमें रीट के एग्जाम में या फिर सीटेट के एग्जाम में यहाँ से हंड्रेड परसेंट एक परसेंट आराम से मिल सकता है। अब आइए बात करते हैं इस सिद्धांत की कुछ विशेषता क्या है इस सिद्धांत के बारे में। तो देखिए, इस सिद्धांत के अनुसार इस सिद्धांत के अनुसार प्रत्येक व्यक्ति या जीव जन्मजात प्राकृतिक प्रवृत्तियों या प्रतिक्रिया या अनुक्रिया रखता है। देखिए यहाँ तीन वर्ड आए हैं, प्राकृतिक प्रवृत्ति या फिर प्रतिक्रिया या फिर अनुक्रिया। इसका मतलब होता है, प्रवृत्ति का मतलब है आदत, प्रतिक्रिया का मतलब होता है रिएक्शन, और अनुक्रिया भी इसी का सिमिलर है, यानी कि अनुक्रिया। यानी व्यक्ति कोई भी चीज़ देखता है तो उसके प्रति उसकी क्या प्रवृत्ति है, क्या सोच है उसकी, या उसकी क्या इसका रेस्पॉन्स है, क्या प्रतिक्रिया है या फिर क्या अनुक्रिया है, तो अनुक्रिया रखता है। और इन्हीं प्रवृत्तियाँ किसी उपयुक्त प्राकृतिक उद्दीपक के उपस्थित होने पर ही प्रकट हो जाती है। देखिए यहाँ एक वर्ड आया है उद्दीपक। जैसे ही कोई उद्दीपक दिखेगा और उस उद्दीपक को देखते ही ये प्रतिक्रिया सामने आ जाती है। तो उद्दीपक को देखने के कारण या उद्दीपक के संपर्क में आने पर ही क्या प्रकट होती है, प्रतिक्रिया या अनुक्रिया या फिर प्रवृत्ति प्रकट होती है। इसके उदाहरण की एक बात करें, जैसे कोई व्यक्ति मिठाई देखता है तो मिठाई जैसे ही देखेगा तो उसके, उसकी जो प्रवृत्ति है या उसकी प्रतिक्रिया है, जो अनुक्रिया है, उसकी ये हो सकती है कि उसके मुंह में लार आ जाए, या फिर हो सकता है उसकी प्रवृत्ति ऐसी हो कि उसको मिठाई देखकर घिन आ जाए, जनरली उसके मुंह में लार आ जाएगी। तो ये इसकी क्या है, अनुक्रिया है, और यह जो मिठाई है वो क्या है, उद्दीपक है। तो उद्दीपक जैसे ही प्रकट होता है तो व्यक्ति या जीव के अंदर क्या शुरू हो जाती है, उसकी अनुक्रिया या उसकी प्रतिक्रिया या उसकी प्रवृत्ति जो है वो क्या हो जाती है, प्रकट हो जाती है। आइए इसको एक प्रयोग द्वारा समझते हैं। <clears throat> क्या है प्रयोग, देखिए प्रयोग इस प्रकार है कुछ। इस प्रयोग के अनुसार मुंह में भोजन रखने पर ही लार ग्रंथियां मुंह में लार छोड़ती है। जैसे ही हमारे मुंह में भोजन आता है, हमारे मुख के अंदर उपस्थित लार ग्रंथि से लार रस निकलना प्रारंभ हो जाता है तथा यह जन्मजात प्रक्रिया होती है। यह सभी प्राणियों में पाई जाती है और यह प्रक्रिया जन्मजात होती है, इसीलिए भोजन को स्वाभाविक स्वाभाविक उद्दीपक कहा जाता है। देखिए यह वर्ड जो आप शुरू से पढ़ रहे हैं ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसी से सब समझ में आएगा। देखिए हम उद्दीपक देख रहे हैं, भोजन देख रहे हैं, तो भोजन एक स्वाभाविक उद्दीपक है। स्वाभाविक मतलब व्यक्ति भोजन करता ही है और भोजन जब देखता है तो उसके मुंह में लार आ जाती है, तो ये भी एक स्वाभाविक अनुक्रिया है। तो स्वाभाविक उद्दीपक को देखकर क्या हो रही है, लार निकल रही है, यानी स्वाभाविक अनुक्रिया हो रही है, स्वाभाविक प्रक्रिया हो रही है। तथा लार को स्वाभाविक प्रक्रिया कहा जाता है। भोजन को स्वाभाविक उद्दीपक कहा जाता है और लार को स्वाभाविक प्रक्रिया कहा जाता है। पावलोव ने अपने प्रयोग के दौरान कुत्ते को भोजन देते समय घंटी की आवाज़ करना प्रारंभ की। अनेक बार ऐसा करने के बाद उसने केवल घंटी की आवाज़ की तथा खाना नहीं दिया। ऐसा करने पर भी उसने पाया कि केवल घंटी की आवाज़ सुनकर ही कुत्ते के मुंह में लार आ गई। <clears throat> देखिए इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब ये हुआ कि सबसे पहले भोजन जो है वो भोजन कुत्ते को दिया गया, भोजन कुत्ते को दिखाया गया। तो जैसे ही भोजन कुत्ते को दिखाया तो उस कुत्ते के मुंह में क्या आ गई, लार आ गई। फिर क्या किया, लगातार ये प्रयोग करने के बाद में एक नया ट्रिक अपनाया गया। पहले घंटी बजाते हैं, फिर भोजन देते हैं और उसके मुंह में क्या आ जाती है, लार आ जाती है। अब क्या कर रहे हैं हम, जैसे ही घंटी बजती है तो कुत्ते को पता चल जाता है भोजन आ गया और उसके मुंह में लार आना प्रारंभ हो जाती है। हालांकि भोजन नहीं भी देंगे तो भी उसके मुंह में क्या आ जाएगी, लार आ जाएगी। तो यहाँ पर प्रयोग तो यही है, लेकिन इससे बहुत बड़ा निष्कर्ष निकल रहा है। क्या निष्कर्ष निकल रहा है, देखिए यहाँ पर एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, घंटी बजाकर भोजन देते हैं तो मुंह में लार आती है। भोजन देने पर तो मुंह में लार आ ही रही है, लेकिन घंटी बजाते हैं पहले, फिर भोजन लाते हैं, मुंह में लार है। थर्ड कंडीशन में क्या होता है, सिर्फ घंटी बजाते हैं और उसके मुंह में क्या आ जाती है, लार आ जाती है। तो घंटी के साथ में हमने उस कुत्ते की जोड़ दिया। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, इसको समझने के लिए ही ये सिद्धांत कार्य करता है। इसे पावलोव ने निष्कर्ष निकाला कि कुत्ते ने घंटी की आवाज़ को लार के साथ क्या कर लिया, अनुबंधित कर लिया। बस यही इंपॉर्टेंट लाइन जो है पावलोव कहना चाह रहा है हमें कि कुत्ते ने क्या किया, घंटी के साथ में। अब मुझे बताइए, क्या घंटी जो है वो स्वाभाविक उद्दीपक है? नहीं है, वो अस्वाभाविक उद्दीपक है। और लार जो है वो क्या है, स्वाभाविक अनुक्रिया है। तो अस्वाभाविक उद्दीपक को स्वाभाविक उद्दीपक के साथ में या स्वाभाविक प्रक्रिया के साथ में जोड़ना, यही इंपॉर्टेंस है पावलोव के सिद्धांत की। तो आइए बात करते हैं इस सिद्धांत के बारे में आगे। देखिए अब इस सिद्धांत के बारे में कुछ और पंक्तियों के बारे में पढ़ते हैं। कुत्ते के मुंह से लार का गिरना स्वाभाविक उद्दीपक के प्रति हो रही थी। कुत्ते के मुंह में लार निकल रही है, किसके कारण निकल रही है, स्वाभाविक उद्दीपक भोजन के कारण। वही क्रिया अस्वाभाविक उद्दीपक घंटी। अब देखिए, अब भोजन ही है, अब घंटी है, और घंटी क्या है, अस्वाभाविक उद्दीपक है। तो अस्वाभाविक उद्दीपक के प्रति क्या होने लगी, उसकी पुनः लार आने लगी। तो होने लगी। इसी क्रिया को हम अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत कहते हैं। बस यही सिद्धांत जो है अनुकूलित अनुक्रिया सिद्धांत कहलाता है या फिर अनुबंधित अनुक्रिया सिद्धांत कहलाता है। क्यों? क्योंकि कुत्ते की लार का किससे संबंध हो गया, घंटी के साथ में संबंध हो गया, जो कि क्या है, जो अस्वाभाविक उद्दीपक है। आइए इसको कुछ शॉर्ट ट्रिक्स के द्वारा समझते हैं, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट भी है, एग्जाम में कई बार पूछी जाती है। देखिए U C S, U C S का अर्थ क्या हुआ, अनकंडीशनल स्टिमुलस। अनकंडीशनल स्टिमुलस मतलब, स्टिमुलस का मतलब हुआ भोजन, ठीक है, और अनकंडीशनल मतलब कोई कंडीशन नहीं है। हमने कुत्ते को भोजन दिया और U C R unconditional response, unconditional response का मतलब हुआ उसके कुत्ते के मुंह में लार आ गई बिना किसी कंडीशन के, स्वाभाविक क्रिया है। ये भी स्वाभाविक क्रिया है और ये भी स्वाभाविक क्रिया जो कि सभी प्राणियों में पाई जाती है। फिर हमने क्या किया, कंडीशन लगा दी।
सी एस का मतलब है कंडीशनल स्टिमुलस। कंडीशन क्या लगा दी हमने, घंटी बजाई, घंटी बजा के हमने भोजन दिया, यानी कंडीशनल स्टिमुलस के साथ में हमने अनकंडीशनल स्टिमुलस यानी भोजन भी दिया, जिससे क्या हुआ, अनकंडीशनल रेस्पॉन्स आया, यानी कि लार निकली। हालांकि लार भोजन के कारण निकली है, ठीक है। तो घंटी के साथ में हमने भोजन दिया तो मुंह में लार निकली। अब हम भोजन को हटा देते हैं, ठीक है, सिर्फ घंटी बजाएंगे, यानी कंडीशनल स्टिमुलस देंगे तो उसके मुंह में जो लार है वो भी कैसी निकलती है, कंडीशनल रेस्पॉन्स यानी कि लार निकलती है, और उसी के साथ में हम इसको जोड़ देते हैं। यहाँ जो ये लार निकलती है, ये लार क्या है, कंडीशनल रेस्पॉन्स है। तो हमने क्या किया, कंडीशनल स्टिमुलस के साथ में कंडीशनल रेस्पॉन्स को जोड़ दिया। इसी सिद्धांत पर यह पूरा सिद्धांत आधारित है। तो आइए बात करते हैं इस सिद्धांत के शैक्षणिक निहितार्थ क्या है। तो देखिए इसके क्या कार्य है शिक्षा में। देखिए पहला है आदत निर्माण करने में, रुचि अभिरुचि के निर्माण में, अभिवृत्ति आदि का समुचित विकास। हमारा आदत का निर्माण जो होता है वो इसी सिद्धांत पर होता है, क्योंकि बच्चों को कई बार हम किसी चीज़ से डांटते हैं तो बच्चों को पता है कि डांटने से हम ये गलती करेंगे तो हमें डांटेंगे, तो वो एक तरीके से डांट के साथ में संबंधित हो जाते हैं। तो आदत निर्माण में, रुचि अभिरुचि अभिवृत्ति आदि के निर्माण में। दूसरा है बुरी तथा अवांछित और भय संबंधित मानसिक भ्रांतियां दूर करने में। तीसरा है चरित्र निर्माण में सहायक है। शिक्षण में श्रव्य दृश्य सामग्री का उपयोग इसी सिद्धांत पर आधारित है। शिक्षण में हम दृश्य और श्रव्य सामग्री का उपयोग इसी सिद्धांत के आधार पर हम करते हैं। और डमरू पर बंदरिया या भालू जो नाचते हैं वो भी इसी सिद्धांत पर आधारित है, क्योंकि डमरू पर भालू और बंदरिया को सबसे पहले भोजन के साथ में अनुबंधित किया जाता है। तो भालू और बंदरिया को पता है कि मैं ऐसी क्रिया करूंगा तो मुझे भोजन मिलेगा, तो एक तरीके से ये नाचना इसी सिद्धांत पर आधारित है। मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।